हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? और आज का वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ OBS studio पे, और ये वीडियो मेरे एक सब्सक्राइबर के लिए जिन्होंने मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करा कि भैया आपको OBS studio setup करने आता है, तो ये वीडियो आपके लिए है। So let's get into the video. सबसे पहले आपको OBS studio install करना है। You have to write OBS studio on Google और आपको मिल जाएगा उसका लिंक। ये बिल्कुल फ्री है। यहाँ से आप OBS studio, Windows है तो विंडोज़ के लिए, मैक है तो मैक के लिए। Once you download it, install it, और फिर आपको OBS studio open करना है। हम OBS studio पहले ओपन कर लेते हैं। सो, setup कैसे करना है और इसका live streaming कैसे करना है, मैं दोनों चीज़ बताता हूँ। आपको ये चीज़ें नहीं मिलेंगी, मैं इसको हटा देता हूँ पहले। सो, सबसे पहले आपको स्क्रीन जो मिलेगा वो इस तरह का मिलेगा, ठीक है। सो, ये आपका विंडो है जहाँ पे जो भी चीज़ आप ऐड करने वाले हो, जो भी सीन्स ऐड करने वाले हो, वो आपको यहाँ दिखेगा। यहाँ पे सीन्स हैं जिसमें आप हर एक गेम के लिए एक अलग-अलग तरह का स्क्रीन आप बना सकते हो। अगर आपने एन एफ एस खेल रहे हो तो आप एन एफ एस के अकॉर्डिंग सारे स्क्रीन को सेट कर सकते हो। अगर आप जी टी ए फाइव खेल रहे हो तो आप जी टी ए फाइव के अकॉर्डिंग अपने स्क्रीन को सेट कर सकते हो और हर बारी आपको न्यू सीन बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर ये आपको दिख रहा है तो इसको आप रिनेम कर सकते हो। रिनेम करके मैं इसको कर देता हूँ एन एफ एस। मैं इसको एन एफ एस के लिए बनाना चाह रहा हूँ। देन आपको एन एफ एस पे क्लिक करने के बाद इस सोर्सेस विंडो में आना है। यहाँ पे आपको ऐड करना है स्क्रीन कि आप क्या कैप्चर करना चाहते हो, गेम कैप्चर करना चाहते हो या अपने सारे मॉनिटर की स्क्रीन को कैप्चर करना चाहते हो, ठीक है। तो इस जगह पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो कि डिस्प्ले कैप्चर है, गेम कैप्चर है, स्पेसिफिक विंडो कैप्चर है। वीडियो कैप्चर माने कि आप अगर कोई वेबकैम लगाए हुए हो वो, या आप देख सकते हो यहाँ पे मीडिया सोर्स है। अगर आपको कोई इंट्रो वीडियो लगाना है, अगर आपका कोई वीडियो क्लिप है तो वो आप यहाँ पे लगा सकते हो, या काउंटडाउन वीडियो stream शुरू करने के पहले वो यहाँ पे आ जाएगा। इमेज स्लाइड शो, अगर आपका इमेज ऑटोमेटिकली स्लाइड शो चलता रहे तो वैसा आप तीन चार इमेज का बना सकते हो। इमेज अगर कोई पी एन जी इमेज है जहाँ पे अगर आपको साइड में लोगो लगाना है या फिर बहुत ही अलग-अलग तरह का क्रिएटिव चीज़ें आपको लगाना है तो यहाँ पे सबसे पहले हम एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे डिस्प्ले कैप्चर पे हम क्लिक करते हैं। अगर आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आप देखोगे कि ये मेरा मॉनिटर जो है ये पीछे आना शुरू हो गया, ठीक है। इस स्क्रीन पे ऑटोमेटिक कर देना और डिस्प्ले वन ओके। तो ये आप देख सकते हो कि ये जो डिस्प्ले है यही यहाँ पे दिख रहा है। अगर इसको मैं छोटा कर देता हूँ तो ये आप देख सकते हो कि ये सारा पोर्शन यहाँ पे दिख रहा है। ऐसे ही सेम इसको मैं हटा देता हूँ। अगर आपको डिलीट करना है तो इस माइनस आइकन पर क्लिक करना है और यस डिलीट। ऐड करना है आपको game capture. Game capture add करने के बाद okay. Now capture any full screen application या फिर कैप्चर स्पेसिफिक विंडो, आप दोनों चीज़ कर सकते हो कि कोई भी कि कोई भी गेम चल रहा है वो हो, या कोई स्पेसिफिक गेम जिसका नाम आप यहाँ से सेलेक्ट करोगे, यहाँ पे गेम का नाम आएगा और उसके बाद वो गेम यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। तो ये मैं अभी थोड़ी देर में आपको बताता हूँ। इसको capture any full screen application पे करते हैं।
और उसके बाद ओके करते हैं। ये यहाँ पे मेरा गेम कैप्चर सेटअप हो गया है। इसके अलावा अगर मुझे कुछ लोगो यहाँ साइड में लगाना है तो लेट मैं एक इमेज ऐड करता हूँ। ओके, मैं ब्राउज़ करता हूँ कि मुझे कौन सा इमेज डालना है, तो मैं यहाँ पे Film with Amar लोगो डालता हूँ। ओके एंड ओके, अभी आप देख सकते हो कि इसका साइज़ रेजोल्यूशन बहुत बड़ा है, तो मैं इस पर राइट बटन क्लिक करता हूँ, ट्रांसफॉर्म फिट टू स्क्रीन। ये अभी देख रहे हो आप फिट टू स्क्रीन हो गया, बट मुझे इसको और छोटा करना है क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि ये साइड में कहीं पे आए ये लोगो, तो ये यहाँ पे मैं ऐड कर दी हूँ। ये अब मेरे स्क्रीन के सबसे कॉर्नर पे Film with Amar आएगा। बेसिकली अगर आपको कुछ और इस जगह पे ऐड करना है, लाइक लाइक यहाँ पे अगर आपको पेटीएम का सिंबल डालना है और अपना मोबाइल नंबर डालना है तो वो आप इस जगह पर डाल सकते हो। ऐसे ही पीएनजी इमेज बना के, जेपेग नहीं बनाना है, जेपेग आप बनाओगे तो जेपेग अगर आप बनाओगे तो ये यहाँ पे वाइट वाइट आ जाएगा या जो भी इसके साथ ऐड होगा वो आ जाएगा। तो आपको पीएनजी इमेज बहुत सारे आप क्रिएट कर सकते हो और हर एक कॉर्नर पे इसको आप मूव करके लगा सकते हो। तो मैं Film with Amar इस जगह पे साइड में लगा दिया। इसके बाद आपको सेटअप करना है अपना ऑडियो। आप इस पर क्लिक करोगे, ऑडियो इनपुट कैप्चर पे क्लिक करोगे, ओके। देन यहाँ से आप चूज़ करोगे कि आप कौन सा माइक यूज़ कर रहे हो। अगर आप डेस्कटॉप का ही माइक, लाइक आपका लैपटॉप है या कुछ और है, अगर आप उसका माइक ही यूज़ कर रहे हो तो ये ऑटोमेटिकली ऑलरेडी यहाँ पे चल रहा है, आप इस जगह पे देख सकते हो। अगर आपका स्पेसिफिक कोई यूएसबी कंडेंसर माइक है या कुछ और है तो यहाँ पे आप चूज़ करोगे। जैसे मेरा है माइक्रोफोन यूएसबी कंडेंसर माइक, यहाँ पे मैं ओके करूँगा एंड then okay. सो अब सो अभी आप देख रहे हो कि यहाँ पे तीन ऑप्शंस बने हुए हैं, audio input capture, desktop audio और माइक। यहाँ पे अगर आपका लैपटॉप है या पीसी में कोई इनबिल्ट माइक्रोफोन है, सो ये ऑडियो इनपुट कैप्चर आपका डिफ़ॉल्ट माइक्रोफोन है, आपको इसको करना है म्यूट। देन अब क्या हो रहा है कि मेरा सिर्फ सिंगल माइक जो कि मेरा यूएसबी कंडेंसर माइक है उससे इनपुट अब मिल रहा है। सो सेकंड पे आप देख रहे हो डेस्कटॉप ऑडियो, यहाँ पे आपका जो भी गेम प्ले होगा उसका ये ऑडियो है। सो आपका जो भी गेम होगा उसका साउंड आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो कि आपका गेम का कितना आवाज़ होना चाहिए और आपके माइक का कितना आवाज़ होना चाहिए, ये आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। नेक्स्ट सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इसका सेटिंग्स ऑप्शन। सेटिंग्स में आप जाओगे, वीडियो बिटरेट पे ध्यान देना, ये 2500 के बी पी एस ही होना चाहिए। बेसिकली एकदम मीडियम बिटरेट होता है, ना ही बहुत ज़्यादा हाई ना ही बहुत ज़्यादा कम, क्योंकि बिटरेट जितना आप इंक्रीज़ करोगे उतना आपके वीडियो का साइज़ भी बढ़ेगा, एम बी भी बढ़ेगा और उसके अकॉर्डिंग आपका streaming स्पीड भी धीरे धीरे कम जाएगी क्योंकि वीडियो का वेट ज़्यादा बढ़ेगा। So 2500 K B P S is very good enough for H D video quality streaming. So यहाँ से ये चीज़ें सेलेक्ट करके रखना। रिकॉर्डिंग में high quality medium file size, क्योंकि जितना ज़्यादा ज़्यादा फाइल साइज उतना ज़्यादा इशू streaming में। तो अभी आप वीडियो, वीडियो के सेटिंग में आना और अभी आपको चूज़ करना है कि किस रेजोल्यूशन में आपको stream करना है। Like one nine two zero into one zero eight zero मतलब होता है फुल एच डी वीडियो। अगर आपको सेवन ट्वेंटी पी माने हाफ एच डी पे अगर आपको stream करना है तो इसको आपको करना पड़ेगा one two eight zero into seven twenty, one two eight zero into seven twenty. So हम सेलेक्ट करेंगे one nine two zero into one zero eight zero. So यहाँ पे आप जो ब्लैक वाला बीच पीछे देख रहे हो ये आपका कैनवास होता है और आपको आउटपुट किस पे देना है, सेवन ट्वेंटी पे देना है या उससे और कम में देना है। अगर आपका नेट स्पीड स्लो है तो one two eight zero into seven twenty पे करना, अगर आपका नेट फास्ट है तो one nine two zero into one zero eight zero पे करना। ये आपका streaming सेटिंग हो गया। अब यहाँ पे आपको stream के बटन पे जाना है और यहाँ से सेलेक्ट करना है youtube R T M P S, ठीक है। ये फर्स्ट वाला ऑप्शन youtube इंजेस्ट सर्वर और यहाँ पे stream की डालना होगा। तो हम इस जगह पे बाद में आते हैं, अप्लाई करते हैं, ओके करते हैं। जो भी सेटिंग्स आप फुल एच डी पे किया हो इसका आप स्टार्ट रिकॉर्डिंग यहाँ से स्टार्ट रिकॉर्डिंग कर सकते हो और स्टार्ट streaming जब हम वहाँ पे की डाल देंगे तो उसके बाद करेंगे। नेक्स्ट सेटअप में आपको क्या करना है, अभी आपको जाना है अपने youtube पे। अभी आप अपने जाओगे youtube पे, इस जगह पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे क्रिएट का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करना, गो live पे क्लिक करना। सो यहाँ से आपको कुछ चीज़ें मिल जाएंगी सब। सो सबसे पहले आपको टाइटल लिखना है किस नाम से आप stream करने वाले हो, तो मैं लिखने वाला लिख देता हूँ यहाँ पे N F S, N F S live stream test. Description में आप जो भी चीज़ लिखना चाहते हो वो लिखो। कैटेगरी जो भी है, ये gaming का कैटेगरी है तो मैं gaming पे सेलेक्ट करता हूँ। एक थंबनेल अच्छा सा बना लेना, वो थंबनेल डाल देना। उसके बाद यहाँ पे चूज़ कर लेना no it's not made for kids, क्योंकि ये किड्स सेक्शन आ जाता है जब आप यस करते हो तो, तो इसको नो ही करके सेलेक्ट करके रखना। नेक्स्ट यहाँ पे आपको जो भी टैग्स डालना है वो आप डाल दो और यहाँ से फिर आप सेव कर दो। एक बार सेव पे क्लिक करने के बाद आपको, आपको यहाँ से stream की को कॉपी करना है, तो इस जगह पर डायरेक्ट आप कॉपी पे क्लिक करो, ये कॉपी हो गया। अब आप OBS Studio में वापस आ जाओ। OBS Studio में वापस आने के बाद आप सेटिंग्स में जाओ, stream पे जाओ और यहाँ पर डाल दो वो जो की है, कंट्रोल we करके पेस्ट कर दो, शो करने की ज़रूरत नहीं है, या फिर आप देख सकते हो यहाँ पे शो करके कि दोनों सेम है या नहीं। एक बार चेक कर लिया, अप्लाई करो, ओके। अब यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें और ऐड कर देता हूँ। मैं पहले इस ऑडियो इनपुट कैप्चर नीचे कर देता हूँ। बेसिकली ये लेयर्स है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, जो ऊपर रहेगा वही दिखेगा सबसे पहले। तो सबसे ऊपर होना चाहिए मेरा Film with Amar, उसके नीचे होना चाहिए गेम कैप्चर। तो अब सबसे पहले मैं क्या करूँगा कि कोई गेम ओपन करता हूँ। मैं ओपन करता हूँ नीड फॉर स्पीड। जब तक ये अपडेट हो रहा है मैं एक और आपको एग्जांपल देता हूँ कि पेटीएम का कैसे आप ये चीज़ कर सकते हो। मैं गूगल पे जाता हूँ, इमेजेस में जाता हूँ और पेटीएम पीएनजी लोगो मैं ये क्लिक करता हूँ। ये आप देख सकते हो ये पेटीएम का बहुत सारा ऑप्शंस आ गया है।
सो आप अपने OBS studio में जब जाओगे तो इस जगह पे आप ऐड कर दो इमेज। सेकेंड इमेज को आप लिख दो ये चीज़ को कि ये पेटीएम, ओके, ब्राउज जहाँ पे आप डाउनलोड किए हो पेटीएम, ओपन। अभी आप देख सकते हो कि ये कितना बड़ा है। ओके, इसको आप ट्रांसफॉर्म में जाओ, फिट टू स्क्रीन करो। अभी भी ये बड़ा है, इसको आप छोटा कर दो। सो ये रहा आपका पेटीएम का सिंबल, या फिर आप अगर टेक्स्ट यहाँ से डालना चाहते हो तो यहाँ से टेक्स्ट डाल दो। टेक्स्ट में आपको अगर नंबर डालना है nine eight seven six five four three two one zero, okay okay. तो ये हो गया पेटीएम, ये हो गया आपका मोबाइल नंबर। हमारा गेम अब शुरू हो गया है, तो मैं इसको पहले म्यूट कर देता हूँ। Okay, press enter to continue. Alt plus tab आप दबाओगे तो आप स्विच कर सकते हो आपके जो भी विंडोज़ हैं। तो मैं OBS studio में आ गया। अभी आप देख सकते हो गेम कैप्चर पे आऊँगा तो ये, ये स्क्रीन छोटा दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। सो आप देख सकते हो कि ये गेम कैप्चर पे मेरा गेम डिस्प्ले हो रहा है। इस पर आपको राइट बटन क्लिक करना है और क्योंकि इसका साइज छोटा है इसको आपको करना है ट्रांसफॉर्म फिट टू स्क्रीन। ये आपका फुल स्क्रीन पे आ जाएगा। गेम कैप्चर पे आप एक बार ही जाओ, कैप्चर स्पेसिफिक विंडो में जाओ, Windows, need for speed payback, okay. तो इससे क्या होगा कि ये अब सिर्फ उसी गेम को कैप्चर करेगा और ये आपका एन एफ एस के लिए ही बन गया है। तो ये आपका स्क्रीन बन गया है। अभी आपको क्या करना है, stream करना है। तो लेट्स स्टार्ट streaming, क्लिक करते हैं हम इस पर। अब हम एन एफ एस पे जाते हैं। अब हम अपने youtube पे भी चेक करते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हो कि कनेक्शन स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे live streaming स्टार्ट हो गया, N F S live stream देख रहे हो। यहाँ से आप गेम को यहीं से बंद कर सकते हो या आप अपने OBS studio से यहाँ से गेम को एंड कर सकते हो। अभी आपको लग रहा होगा कि गेम चल रहा है कि नहीं चल रहा है, क्योंकि गेम हिडन है इसलिए वो दिख नहीं रहा है, लेकिन गेम ऑन है। इसको आप कैसे कंफर्म कर सकते हो? और मैं अपने गेम में जाता हूँ और चलो इसको रिज्यूम करता हूँ। आप अपने फ़ोन पे लिंक के थ्रू चेक भी कर सकते हो कि stream हो रहा है अच्छे से कि नहीं, ऑडियो आ रही है अच्छे से कि नहीं, तो आप अपने फ़ोन पे उस चीज़ों को चेक कर सकते हो। लेट्स ये गेम स्टार्ट कर देता हूँ। तो OBS studio भी चल रहा है और बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं बैकग्राउंड में, तो इस वजह से आपको ये लैग दिख रहा होगा, बट ये ठीक हो जाता है। आप चार्जर कनेक्ट करके रखना अपने सिस्टम में, या आपका सिस्टम अच्छा है तो लैग नहीं होगा। चलो अब हम चलते हैं अपने यहाँ पे आप देख सकते हो इस जगह पे ये stream हो रहा है। इस यहाँ पे आप देख सकते हो कि गेम मेरा stream हो रहा है, क्योंकि अब मैं मिनिमाइज़ कर दिया हूँ और यहाँ पे आ गया हूँ तो अब ये ऑटोमेटिकली क्या होगा, ब्लैक हो जाएगा स्क्रीन। तो बेसिकली गेम अच्छे से चल रहा है। सो, आप यहाँ पे देख सकते हो कि youtube पे गेम अच्छे से stream हो रहा है। सो लास्ट इंपॉर्टेंट थिंग आपको ध्यान रखना है कि इसका जो लिंक है, इसके लिंक को आप कॉपी कर लो और अब इसको आप अपने कम्युनिटी में शेयर कर दो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ पे आके आपको ज्वाइन कर सके। सो, जैसे ही आपका गेम ख़त्म हो जाता है तो आप अपना गेम बंद करो, क्यूट गेम, यस डन। और एक बार streaming आपका ख़त्म हो जाए तो यहाँ से स्टॉप streaming आपको कर देना है, गेम बंद। एक चीज़ और आपको मैं नहीं बताया हूँ कि इसी जगह पे आपको क्लिक करना है और आपको क्लिक करना है वीडियो कैप्चर पे। वीडियो कैप्चर पे जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे आएगा, यहाँ पे आप लिखो वेबकैम, ओके, और जो भी आपका वेबकैम है वो ऑटोमेटिकली एक्टिव हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हो। तो मैं बेसिकली दिखाना नहीं चाह रहा था बट यस यही है जो है। सो, अगर इस जगह पे आपका कोई और कैमरा है तो वो यहाँ पे शो हो जाएगा और इस जगह पे क्लिक करो, ओके, और आपको कितना दूर तक अपने वेबकैम को रखना है तो आप वो रखो। इसको छोटा कर दो स्क्रीन को, कहीं इस कोने में बिठा दो किसी भी साइड में। तो ये आपका कैमरा सेटअप हो गया, ये आपका पेटीएम सेटअप हो गया, यहाँ पे Film with Amar हो गया और आपका रिकॉर्डिंग भी हो गया। तो मैं पहले वेबकैम को, और अगर आपको वेबकैम ऐड करके रखना है बट आपको दिखाना नहीं है तो इस आई पे क्लिक कर दो। तो बेसिकली वेबकैम ऑन है बट बस दिख नहीं रहा है, शो नहीं कर रहा है। इस आई को ऑन करोगे तो मैं वापस आ जाऊंगा। तो मैं ये वीडियो अभी चार बज के एक मिनट मतलब रात में शूट कर रहा हूँ क्योंकि दिन भर मेरे पास टाइम नहीं होता है। तो यस, और किसी भी यहाँ से ऑप्शंस को आपको डिलीट करना हो तो बस यहाँ पे माइनस पे क्लिक करो और remove webcam, yes that that's it. So that's it. तो आपको अब स्टॉप streaming पे क्लिक करना है और आपका streaming जो है स्टॉप हो जाएगा। तो यहाँ पे आओ, क्लिक करो स्टॉप streaming एंड आपका अब आप सो अब अपने आप youtube में जाओ तो आप देखोगे कि थोड़ी ही देर के बाद यहाँ पे streaming जो है एंड हो जाएगी। आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि जैसे ही आपका अगर वाईफाई या किसी भी चीज़ के थ्रू नेट डिस्कनेक्ट होता है तो ये लिंक ऑटोमेटिकली ब्रेक हो जाएगा और आपको streaming फिर से स्टार्ट करना पड़ जाएगा। तो आपको याद रखना कि ये आपको थोड़ी देर के लिए ही समय देता है ताकि आप फिर से stream को कंटिन्यू कर सको। अगर ये मान लिया आपके वाईफाई प्रॉब्लम की वजह से डिस्कनेक्ट हुआ है तो बहुत कम टाइम होता है उसको आप दोबारा कंटिन्यू कर सको। तो या तो सेकेंडली आपको यही ऑप्शन रह जाएगा कि आपको फिर से फिर से जितना प्रोसेस है youtube का stream की कॉपी करना और वो पेस्ट करना। तो हाँ, एक चीज़ और बताऊंगा कि stream की को आपको हर बार सेटिंग्स में आके stream पे जाके यहाँ पे आपको पेस्ट करना होगा, क्योंकि stream की हर बार बदलता रहता है हर एक live streaming के लिए। और एक बार और जाते जाते मैं आपको दिखा दूं कि ये जो भी आप live stream करते हो ये आपका सेव होता है। तो आप youtube Studio में जाना, कंटेंट में जाना। सो आपको इस जगह पे शो नहीं करेगा कोई भी live streaming. जो भी आप live stream करोगे इस जगह पे आपको live वाले ऑप्शन में आएगा। और अभी आप देख सकते हो चार मिनट चौवालीस सेकंड में live stream किया हूँ, ज़ीरो व्यूज़ हैं रात के टाइम। तो अगर आपको इसको रखना है तो आप इसको रख सकते हो, या फिर यहाँ पे क्लिक करके delete forever, tata bye bye, delete forever. ये जो भी मैंने live stream करा ये किसी को नहीं पता है कि मैंने ऐसा कुछ किया था। सो, मिलते हैं अब अगले वीडियो में, आज के लिए इतना ही, बाय बाय।